हेलो एवरीवन, मैं Dibya DD English में आप सभी का स्वागत है। अगर आप English सीखना चाहते हैं या फिर अपने बच्चे को English सिखाना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको डेली यूज छोटे छोटे english sentences बताने वाली हूँ, जिससे कि आप डेली बोल करके अपने बेबी के साथ बातें कर करके उसको भी English सिखा सकते हैं और ख़ुद भी Zero Level से English सीख सकते हैं। तो आइए हम इस वीडियो में देखते हैं कि वो कौन से sentences हैं जिसे आप डेली बोल सकते हैं। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला sentence हमारा है खड़े हो जाओ। खड़े हो जाओ को English में बोलते हैं स्टैंड अप। जैसे आपको किसी को बोलना है, कोई बैठा है, बोलना है खड़े हो जाओ, तो आप सिंपल बोलिए स्टैंड अप। नेक्स्ट है बैठ जाओ। बैठ जाओ को आप English में क्या बोलेंगे? Sit down, sit down. Next sentence है धीरे चलो। धीरे चलो, जैसे कि कोई तेज चल रहा है तो आप उसको बोलते हैं ना धीरे चलो, तो आप बोल सकते हैं walk slowly, walk slowly. Next word क्या है? यहाँ आओ। यहाँ आओ, कम हियर. आप अपने बेबी को बोल सकते हैं come here, come here baby. आप इस तरीके से इसको यूज कर सकते हैं, यहाँ आओ, कम हियर. नेक्स्ट वर्ड क्या है? जोर से बोलो। जोर से बोलो, स्पीक लाउडली। जैसे आप अपने बच्चे को पढ़ाते हैं तो धीरे धीरे बोलता है ना, तो आप उसको बोलिए कि जोर से बोलो। आप उसको बोलते हैं जोर से बोलो, तो आप उसको English में बोलिए स्पीक लाउडली, जोर से बोलो। नेक्स्ट वर्ड क्या है? शांत रहो। शांत रहो को कीप क्वाइट, कीप क्वाइट। जब बच्चा आपका शैतानी करता है, शोर मचाता है, तो आप बोलते हैं ना शांत रहो, तो आप English में बोलिए कीप क्वाइट। नेक्स्ट वर्ड क्या है? अंदर आओ, कम इन। ये तो सभी लोग जानते होंगे, फिर भी मैंने बता दिया, जिसको नहीं आ रहा होगा वो जान लेगा। कम इन, अंदर आओ, कम इन। तैयार हो जाओ। तैयार हो जाओ को English में क्या बोलते हैं? Get ready, get ready. Next word क्या है? कुछ खास। जैसे आप क्वेश्चन किसी से पूछते हैं ना कि कुछ खास है क्या, कुछ खास। अगर आप क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो आप बोलेंगे English में कुछ खास के लिए एनीथिंग स्पेशल, एनीथिंग स्पेशल। तो अगर आप बोलते हैं कुछ खास तो आप क्या बोलेंगे? समथिंग स्पेशल, समथिंग स्पेशल। जब आप किसी से पूछते हैं कि कुछ खास है क्या, तो आप बोलेंगे एनीथिंग स्पेशल। अगर आप खुद कह रहे हैं कि कुछ खास है, कुछ खास, तो आप बोलेंगे समथिंग स्पेशल। नेक्स्ट वर्ड क्या है? रो मत। रो मत, डोंट क्राई। जैसे आप अपने बच्चे को पढ़ाते हैं, रोने लगता है, चिल्लाते हैं, तो फिर आप वहाँ पे क्या बोलेंगे? डोंट क्राई, रो मत, डोंट क्राई। नेक्स्ट sentence क्या है? चिल्लाओ मत। चिल्लाओ मत को English में बोलते हैं don't shout, don't shout. Next word क्या है? जाकर पढ़ाई करो। जाकर पढ़ाई करो। आप अपने बच्चे को अक्सर बोलते हैं कि जाकर पढ़ाई करो, तो आप English में बोलेंगे go and study, go and study. अगर आप यहाँ पे बोल रहे हैं जाकर खेलो, तो आप उसको बोलेंगे गो एंड Play, go and play. Next sentence क्या है? सब्र करो। जैसे आप किसी को बोलते हैं ना, थोड़ा सब्र करो, दिखा रही हूँ, सब्र करो। तो अगर आपको English में बोलना है सब्र करो तो आप बोलेंगे have patience, have patience. आप भी थोड़ा पेशेंस रखिए, आपको ज़रूर English बोलने आ जाएगा। बस आप डेली डेली हमारा वीडियो देखा कीजिए और बोलने की प्रैक्टिस किया कीजिए, तो आपको भी ज़रूर आएगा English बोलने, थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। नेक्स्ट वर्ड क्या है? कभी हार मत मानो। कभी हार मत मानो कि English में आप क्या बोलेंगे? Never give up, never give up. कभी हार मत मानो, never give up. Next word क्या है? मेरा विश्वास करो। मेरा विश्वास करो को आप English में क्या बोलेंगे? Believe me, believe me. आप भी मेरा विश्वास कीजिए, आपको English बोलने ज़रूर आ जाएगा। बस आप डेली प्रैक्टिस कीजिए, आपको ज़रूर आएगा बोलने। तो आप मेरा विश्वास करो को English में बोलेंगे बिलीव मी। नेक्स्ट वर्ड क्या है? चुप रहो। चुप रहो को English में बोलेंगे शट अप। नेक्स्ट सेंटेंस क्या है? लिख लो। लिख लो को English में बोलते हैं राइट डाउन, राइट डाउन। अगर आपको बोलना है इसे लिख लो, इसे लिख लो, तो आप बोलेंगे write it down, write it down, इसे लिख लो। नेक्स्ट वर्ड क्या है? झगड़ा मत करो। झगड़ा मत करो को डोंट फाइट, डोंट फाइट, झगड़ा मत करो, डोंट फाइट। नेक्स्ट वर्ड क्या है? कूदो मत, कूदो मत, don't jump, don't jump. Next word क्या है? तुम गिर जाओगे, तुम गिर जाओगे। जैसे कूद रहा है तो आप उसी टाइम बोलते भी हैं ना कि डोंट जंप बोलिए, फिर आप बोलते हैं कि तुम गिर जाओगे, तो आप वहाँ पे क्या बोलेंगे? You will fall down, you will fall down. यह सेंटेंस वाला वीडियो आपका कंप्लीट हो गया। इस वीडियो में मैंने आपको 22 सेंटेंस बताए हैं। मैंने पार्ट वन और पार्ट टू भी बनाया है, यह पार्ट थ्री है। मैं आगे भी और पार्ट बनाऊंगी जिससे कि आप पूरी English सीख लें। छोटे छोटे सेंटेंसेस बोल के आप English सीख सकते हैं। तो आप हमारे सारे वीडियो को ज़रूर देखिएगा। उन सारे वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, तो आप वहां से जा कर के देख लीजिएगा। आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख कर बताइएगा कि यह हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपने इस वीडियो से कुछ भी नया सीखा हो तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।